नमस्कार दोस्तों, मैं हूं Lokendra Mishra और आप सबका स्वागत है इस चैनल पे। तो एक न्यूज देखिए कई वायरल हो रहा है, व्हाट्सएप पर भी आ रहा है, फेसबुक पर भी आ रहा है और कई लोगों ने मुझसे रिक्वेस्ट किया है, कई स्टूडेंट्स ने कल से फ़ोन किया कि सर इसके बारे में बताइए कि क्या सच्चाई है इस न्यूज़ के बारे में। तो आज मैं डिस्कस करने वाला हूँ इसी न्यूज़ के बारे में। आपकी स्क्रीन पर दिख रहा होगा एक पेपर की कटिंग है, हिंदुस्तान न्यूज़पेपर की। इसमें लिखा हुआ है लॉकडाउन के बाद बावन सौ लेखपालों की भर्ती होगी। आप सबको पता है कि लेखपालों की भर्ती एक बार आई भी थी पिछले साल और उसके बाद निरस्त भी हो गई थी। कुछ कारण से लिखा था कि अपरिहार्य कारणों से निरस्त की जाती है। जब भी आयोग कोई परीक्षा को निरस्त करता है तो यही लिखता है अपरिहार्य कारणों से। तो अभी आ, क्या हुआ है कि जो राजस्व विभाग है उसने लिस्ट बना करके दिया है और ये गवर्नमेंट के पास जाएगा और वहाँ आयोग के पास जाता है, आयोग से गवर्नमेंट के पास उसकी संस्तुति होती है और फिर उसकी वैकेंसी जो भी होगी उसके हिसाब से निकाला जाता है फॉर्म। तो बावन सौ लेखपालों की वैकेंसी के बारे में बात हुई है। तो सबसे पहले मैं इस न्यूज़ को पढ़ता हूं, उसके बाद मैं आप लोगों को बताऊंगा कि क्या-क्या चीज़ें हैं। इसके अलावा मैं संभावित तिथि भी बताऊंगा इस वीडियो में कि कब से फॉर्म भरने भरे जाने की आशा है। एग्जैक्ट तो कोई भी नहीं बता सकता है जब तक कि पूरा का पूरा हमारे पास नोटिफिकेशन ना आ जाए, लेकिन मैं ये बताऊंगा संभावित तिथि क्या है, परीक्षा की संभावित तिथि क्या है, क्वालिफिकेशंस क्या है, आपके पास कौन कौन से सर्टिफिकेट होने चाहिए, क्या आपकी एलिजिबिलिटी होनी चाहिए। इसके अलावा सिलेबस क्या है और सिलेबस में जो सबसे वाइटल रोल है, जो सबसे इंपॉर्टेंट फैक्टर है वो क्या है जो कि किसी भी व्यक्ति को इस परीक्षा को पास करा सकता है। इसके साथ साथ मैं एक बात और आप लोगों से आज वादा करना चाहता हूं कि जो भी अगर जैसे ही ये फॉर्म आएगा मैं खुद उनको लेकर आऊँगा जिन्होंने इस एग्ज़ाम को पास किया है, जिनका अनुभव भी है ड्यूटी में, तो वो आपको पूरी डिटेल देंगे जब भी फॉर्म आ जाएगा तो कि क्या पैटर्न है, क्या सिलेबस है, कैसे तैयारी करनी चाहिए आपको। उनसे मैं ये भी कहूँगा कि कुछ चैप्टर्स भी वो पढ़ाएं। इसके साथ साथ ये सब कुछ फ्री होगा, कोई आपको चिंता करने की इसके लिए ज़रूरत नहीं है। इसके साथ साथ उनके अनुभव क्या है, नौकरी के समय क्या पैसा रुपये मिलता है, क्या मिलता है, क्या सैलरी, ये सारी चीज़ें वो डिस्कस करेंगे। तो सबसे पहले बात कर लें इस न्यूज़ की। तो देखिए यहाँ पर लिखा है कि राजस्व परिषद में लेखपाल के लिए बावन सौ पदों की पदों पर भर्ती प्रक्रिया लॉकडाउन खत्म होते ही शुरू करने की तैयारी है। भर्ती प्रक्रिया को लेकर संशय की स्थिति खत्म हो गई है। यहाँ साफ साफ लिखा है कि एक साल से लटकी है भर्ती। देखिए यहाँ लिखा है कि राजस्व परिषद में लेखपाल के कुल तीस हजार आठ सौ सैंतीस पद हैं, जिनमें से चौबीस हजार के आसपास भरे हुए हैं। तो छः हजार के आसपास आपको, पाँच हजार के आसपास, बावन सौ के आसपास आपको दिख ही रहा है, यहाँ पे बावन सौ है, तीन हजार, तीस हजार आठ सौ सैंतीस है और चौबीस हजार है, तो बावन सौ के आसपास पद खाली हैं। तो इन पदों के लिए लेखपालों की भर्ती करनी है। सरकार ने समूह ग तक के सभी पदों के भर्ती का अधिकार अधीनस्थ सेवा चयन आयोग को दिया है। आप सबको पता है कि समूह ग तक की जो भी भर्तियां होती हैं वो UPSSSC के द्वारा की जाती हैं। ठीक है, लॉकडाउन के बाद निकलेगा विज्ञापन। ये सबसे इंपॉर्टेंट न्यूज है जो कि आप लोगों को जरूरत थी इस न्यूज की। लिखा है कि लॉकडाउन के बाद निकलेगा विज्ञापन, आयोग के मुताबिक उसे भर्ती संबंधी प्रस्ताव मिल गया है, यानी कि राजस्व विभाग ने आयोग के पास भेज दिया है।
लॉकडाउन खत्म होने के बाद भर्ती संबंधी विज्ञापन निकाला जाएगा। ऑनलाइन आवेदन लेकर भर्ती परीक्षा कराया जाएगा। आयोग के अधिकारी के मुताबिक भर्ती प्रक्रिया तय समय में पूरी करने के लिए, देखिए तय समय में तो हमेशा ये बात करते हैं, देखते हैं उसके तो बात हम नहीं करेंगे आगे। देखिए अब मैं डिस्कस करने वाला हूं सबसे इंपॉर्टेंट चीज की क्वालिफिकेशन क्या होगी, उसके बाद मैं डेट डिस्कस करूंगा कि कब फॉर्म निकलेगा। तो देखिए क्वालिफिकेशन क्या है, इंटरमीडिएट आपको प्लस टू किया हुआ होना चाहिए, आप ट्वेल्थ क्लास के पास आउट होंगे तो आप ये परीक्षा दे सकते हैं। इसके साथ आपके पास ट्रिपल सी की एक सर्टिफिकेट होता है, ट्रिपल सी का, वो आपके पास जरूर होना चाहिए। तो मैं ये कहूंगा कि जिनके पास भी ट्रिपल सी का सर्टिफिकेट नहीं है आज ही अप्लाई कर दीजिए। जब भी अब देख लीजिएगा कि कब खुल रहा है, उसके हिसाब से आप अप्लाई कर दीजिए और जल्दी से जल्दी ट्रिपल सी आप ले लीजिए, क्योंकि ट्रिपल सी आपको जिस दिन आवेदन हो रहा है उस दिन तक आपके पास ट्रिपल सी होना चाहिए। ऐसा नहीं है कि एग्जाम देंगे आप और तब बीच में ट्रिपल सी कर लेंगे तो चलेगा, नहीं, ऐसा बिल्कुल भी नहीं है, इस भ्रम में न रहिएगा आप लोग। उसके साथ साथ उम्र सीमा अठारह से चालीस वर्ष है और पिछली बार जो भर्ती हुई थी उसमें आपका साक्षात्कार हुआ था, इंटरव्यू भी होता था, लेकिन इस बार इंटरव्यू नहीं होगा। बात करते हैं सिलेबस की, तो देखिए सिलेबस क्या है, पाठ्यक्रम मैं आपको बताता हूं। पाठ्यक्रम में क्या है, सबसे पहले तो 25 क्वेश्चन हो गए सामान्य हिंदी के, गणित के हो गए 25, सामान्य ज्ञान के हो गए 25। इन 25 सामान्य ज्ञान के प्रश्नों में से आपका एक तो सामान्य ज्ञान हो गया जो जीके हम जिसको बोलते हैं ना, जीके पूछता है, और प्लस करंट अफेयर सीए जिसको बोलते हैं, करंट अफेयर समसामयिकी घटनाक्रम, जो देश में करंट अफेयर्स होता है, जो घटनाएं घटती हैं उनसे संबंधित प्रश्न भी मान के चलिए कि 8-9 प्रश्न तो आपको करंट अफेयर से मिल जाएंगे। इसके अलावा जो इंपॉर्टेंट है वो आपका है ये वाला पोर्शन, जिसमें कि यूपी स्पेशल होगा और ग्रामीण विकास होगा। ग्रामीण विकास, ग्रामीण परिवेश तथा समाज, ये इंपॉर्टेंट है। 15 नंबर के क्वेश्चन सिर्फ और सिर्फ यहां से आने वाले हैं और ये जो 15 क्वेश्चन होंगे इसकी पूरी तैयारी यहां पे कराई जाएगी। बस एक बार फॉर्म निकल जाए उसके बाद से हम इसकी तैयारी शुरू करेंगे। सामान्य हिंदी के कुछ वीडियोस पड़े हुए हैं, लेकिन अभी अच्छे क्वालिटी में वो वीडियोस नहीं थे, शुरुआती समय के वीडियो थे, अच्छे वीडियोस भी आएंगे, उसके लिए आपको चिंता करने की कोई जरूरत नहीं है। करंट अफेयर, सामान्य ज्ञान सब कुछ इस चैनल पर जरूर कराया जाएगा। संभावित कार्यक्रम में क्या है, देखिए मई और जून में आवेदन हो सकता है इसके लिए। मई जून में विज्ञापन निकलेगा। अगर मई में मान लीजिए निकलता है तो एक महीने तक का आपको टाइम दिया जाएगा, जून में निकलता है तो एक महीने का टाइम दिया जाएगा, यानी कि एक महीना आपको टाइम तो दिया जाएगा फॉर्म भरने के लिए। तो जून जुलाई तक तो सिर्फ और सिर्फ फॉर्म भरा जाएगा। उसके बाद से मान के चलिए कि एक बार करेक्शन के लिए भी आता है फॉर्म, उसके अलावा एक डेढ़ महीने और, तो कुल मिला के अक्टूबर तक हम मान सकते हैं कि अगर सही से चला, सब कुछ सही से चला, लॉकडाउन भी समय से ख़त्म हुआ, सारे जो भी प्रतिबंध हैं वो हट गए, तो मान के चल सकते हैं कि इस वर्ष ये परीक्षा हो सकती है, लेखपाल भर्ती परीक्षा 2020 सितंबर अक्टूबर तक हो सकती है, एग्जाम हो सकता है। अब इसमें भी क्या है, UPSSSC का पैटर्न चेंज हुआ है, जो एक प्री और मेंस वाला एक पैटर्न चेंज हुआ है, जिसके बारे में मैंने पहले से ही वीडियो बनाया है, तो उससे संबंधित भी अगर आप देखें तो एग्जाम का डेट थोड़ा सा और दूर जा सकता है, ये हम इसकी बात कर सकते हैं।
लेकिन इसके अलावा ये तो कंफर्म है कि लॉकडाउन के बाद इन लोगों ने जैसा कि पेपर में निकाला है, और सिर्फ हिंदुस्तान में ही नहीं और भी जो अखबार हैं, अमर उजाला है, दैनिक जागरण है, इन सब में भी निकला करता है। तो हम ये कह सकते हैं कि अगर देखा जाए तो मई या जून तक निकलने का चांस है, वैकेंसी आ सकती है, विज्ञापन आ सकता है। उसके बाद एक महीने आपको समय दिया गया यानी कि जुलाई तक आप फॉर्म भर सकते हैं। तो जैसा कि अभी तक का न्यूज आया है दोस्तों, तो ये मैंने अभी तक इससे प्रेडिक्ट किया और इतना मैंने समझा है कि ऐसा हो सकता है। आगे देखते हैं कि कब तक लॉकडाउन खत्म होता है, तीन मई के बाद एक्सटेंड होता है या नहीं होता है, उसके हिसाब से जब भी वैकेंसी आएगी तो पूरी तैयारी आपको कराई जाएगी। मैं फिर से बता रहा हूं कि इसके पास ट्रिपल सी नहीं है, सबसे अच्छा समय है कि ट्रिपल सी के लिए जरूर आवेदन कर दें। आप जाइए किसी भी वेबसाइट पे या फिर ट्रिपल सी के डायरेक्ट वेबसाइट पे जाइए, एन नील्ट करके आता है, उस पर जाइए और जाके जरूर अप्लाई करिए। तो आशा करता हूं आपको जो भी आपके डाउट्स थे, जिन लोगों ने भी फ़ोन किए थे, मैसेजेस किए थे, उनके डाउट्स क्लियर हो गए होंगे। अगर वीडियो अच्छा लगता है तो लाइक करिए, कमेंट करिए, चैनल को सब्सक्राइब करिए और Telegram channel से भी जरूर जुड़िए ताकि जरूरी पीडीएफ और स्टडी मटेरियल आपको फ्री में वहां पे मिल सके। बहुत बहुत धन्यवाद, थैंक यू सो मच.